दोस्तो नमस्कार कितना अच्छा होता कि हम अपने पास्ट में जा सकते थे और अपने सारी गलतियों को सुधार सकते थे और कितना अच्छा होता यदि हम फ्यूचर में जाके अपने फ्यूचर को भी बदल सकते थे इसको बोलते हैं टाइम ट्रेवल करना, तो क्या टाइम ट्रेवल करना संभव है, क्या ये संभव हो सकता है, तो फिजिक्स के नियम के नुसार ठियोरी के रूप में ये संभव है, तो आईए जानते हैं कि कैसे ये संभव है, फिजिक्स के लॉज के नुसार टाइम ट्रेवल क्योंकि time universal और constant होता था लेकिन जब Einstein ने space और time को मिला कर एक किया, space time बना तो ये बात सामने आई कि time भी तो space की तरह ही dimension है और हम time में भी आगे पीछे जा सकते हैं, space time में भी आगे पीछे जा सकते हैं, तो time travel तीन तरीकों से किया जा सकता है थियोरी के रूप में, तो कौन क wormhole क्या है ये आगे के वीडियो में बात करेंगे, wormhole space time bridge है या space time tunnel है, इसको बोलते हैं सुरंग, space time सुरंग, यदि इस सुरंग में परवेश करें, तो हमें time travel देखने को मिलेगा, और wormhole है या नहीं ये तो पता नहीं है, क्योंकि अभी तक wormhole को देखा नहीं जा सका है, और लेब में भी इसे create नहीं किया जा सकता, लेकिन ठोरीक रूप में तो wormhole है, ठोरीक रूप में physics के नियम करते हैं कि wormhole को create किया जा सकता है, तो हम इस time travel wormhole के द्वारा भी कर सकते हैं, दूसरा तरीका है blackhole, blackhole के चारों और समय बहुत slow हो जाता है, यदि हम blackhole के चारों और च लगाते रहें, तो हमें time travel देखनों को मिलेगा, time dilation के कारण, तो यह दूसरा तरीका है, तिसरा तरीका है quantum mechanics के द्वारा, जिसको बोलते है quantum entanglement, quantum entanglement में information को speed की गती से भी ज्यादा, light की गती से भी ज्यादा गती से हम कोई भी information भेज सकते हैं, यह बिलकुल time travel की ही तरह ह होगा, तो हम quantum entanglement के द्वारा भी time travel कर सकते हैं, तो यह मुखिता तीन तरीका है time travel करने का, लेकिन यह practically संभव नहीं है, यह केवल थोरी के रुप में है, तो आपको यह वीडियो कैसा लगा, share करें और subscribe करें